टाइटल Gulabi bulbul की कहानी, सफलता का सूत्र। बहुत पुराने समय की बात है, एक छोटे से गाँव में Gulabi bulbul रहती थी। वह बहुत ही मेहनती और उत्साही थी, परंतु उसे कभी भी असफलता का सामना करना पड़ा था। वह हमेशा सोचती थी कि कैसे वह अपने गाँव को सशक्त बना सकती है। Gulabi bulbul को एक दिन एक विचार आया कि वह सभी बच्चों को शिक्षित बना सकती है ताकि वे अपने सपनों को पूरा कर सकें। उसने गाँव के बच्चों को बुलाया और एक छोटे से स्कूल की शुरुआत की। Gulabi bulbul के साथ मिलकर बच्चे बहुत मेहनती थे और उन्होंने सबको पढ़ाई की महत्वपूर्णता सिखाई। समय के साथ गाँव के बच्चे समर्पितता और सफलता की दिशा में बढ़ते गए। एक दिन Gulabi bulbul ने बच्चों से सवाल पूछा, तुम सफलता कैसे प्राप्त कर सकते हो? एक बच्चा उत्साहित होकर बोला, सफलता का सूत्र है मेहनत और समर्पण। Gulabi bulbul ने मुस्कराते हुए कहा, बिल्कुल, तुमने सही कहा। सफलता का सूत्र मेहनत, समर्पण और सहयोग में है। एक दिन गाँव को एक बड़ी मुश्किल आई। एक बड़ा आंधी तूफान गाँव की ओर बढ़ रहा था। लोग चिंतित थे और समस्या का समाधान ढूंढ रहे थे। Gulabi bulbul ने बच्चों को संगठित होकर मदद करने के लिए कहा। बच्चे मिलकर एक दूसरे की मदद करते हुए गाँव को बचाने में सफल रहे। सबको मिलकर काम करने का एहसास हुआ कि सफलता उसी समर्पण और सहयोग में छिपी होती है। गाँव ने उन बच्चों की मेहनत की सराहना की और उन्हें गाँव के हीरो के रूप में स्वीकार किया। Gulabi bulbul ने सिखाया कि सफलता वहाँ होती है जहाँ लोग मिलकर काम करते हैं और सहयोग करते हैं। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मेहनत, समर्पण और सहयोग से ही हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं। यह हमें यह भी दिखाती है कि हर किसी का योगदान महत्वपूर्ण होता है और समृद्धि का मूल है।